Hey guys, welcome back to chill medicos. Sir आज जो अपना टॉपिक है वो अपना होने वाला है compliance के ऊपर, ठीक है। Compliance क्या होता है, या तो आप अपने इसको ये भी बोल सकते हैं compliance of lungs, ठीक है। मतलब compliance के बारे में पढ़ेंगे सारा का सारा अपन आज, ठीक है। Compliance क्या होता है। और इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपको पूरी बायोकेमिस्ट्री तो पढ़ा ही चुका हूँ, उसके साथ आपको physiology भी पढ़ा रहा हूँ। और नोट्स वगैरह आप मेरे telegram channel से ले सकते हो, उसकी लिंक वगैरह अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करवाता हूँ, तो आप वहाँ से जाके ले लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक, ठीक है। और यार पूरे टॉपिक को ध्यान से सुनना, क्योंकि लास्ट में आपसे क्वेश्चन करूँगा और उस क्वेश्चन को आपको ना आंसर करने कंपलसरी है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपन यहाँ पे compliance, ठीक है। Compliance क्या होता है कि एबिलिटी ऑफ lungs, ठीक है, एंड थोरेक्स टू एक्सपांड। मतलब जो lungs होता है और जो थोरेक्स होता है, पूरा थोरेक्स का एक्सपांड करने की एबिलिटी को अपन क्या बोलते हैं, compliance, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं, it is expansibility of lungs and thorax, ठीक है। इतना समझ आ गया। और अगर इसको फॉर्मूला बेस देखें तो compliance बराबर होता है change in volume upon change in pressure, ठीक है। यहाँ पे आप एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको ड्रॉ करके बता देता हूँ, अच्छे से समझ आएगा कि ये मान के चलो आ गया अपना एक lungs है, ठीक है। जनरली स्ट्रक्चर बना दिया मैंने lungs का। क्या होता है अब इस पर अपन ना प्रेशर एक नॉर्मली प्रेशर इनिशियल था, ठीक है। फिर मैंने इस पर प्रेशर एक फाइनली प्रेशर डाल दिया, ठीक है। यहाँ पे पहले मेरा प्रेशर फाइव ए टी एम का था, ठीक है। अब यहाँ पे कितना हो गया मेरा टेन, ठीक है। अब इसकी वजह से जो इसका इनिशियल वॉल्यूम था ना यार अपना, ठीक है, lungs का, वो कितना था, इनिशियल वॉल्यूम मान लेते हैं अपन कितना, आप ले लीजिए यहाँ पे ट्वेंटी ले लीजिए, ठीक है। फिर इसके बाद इसने क्या किया, प्रेशर की वजह से ऐसा एक्सपांड किया, इस वजह से अपना फाइनल वॉल्यूम कितना हो गया, वी एफ हो गया अपना फोर्टी, ठीक है। तो अब इसकी compliance की बात करते हैं तो compliance कैसे निकालोगे आप, change in volume upon change in pressure. तो चेंज वॉल्यूम में कितना हुआ है ट्वेंटी, ठीक है, और अपना प्रेशर कितना चेंज हुआ है यहाँ पे फाइव से, कितना हो जाएगा compliance यहाँ पे फोर, ठीक है। तो फोर यहाँ पे कहा जाएगा अपना compliance. इतना अपने को समझ में आ गया, और कैलकुलेशन भी आता है इससे रिलेटेड। तो वैसे तो बाय में नॉर्मली पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ पे अपन ने नॉर्मली रख के देख लिया कि क्या होता है, कैसे चेंज आता है, ठीक है। ये हो गया अपना। आगे देखते हैं इसकी नॉर्मल वैल्यूज़, ठीक है, जो एप्लीकेबल होती हैं। नॉर्मल वैल्यूज़ की बात कर लेते हैं यहाँ पे अपन, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप देखिए compliance express by two ways, अपन टू बेस के थ्रू इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। पहला कर सकते हैं in relation to intra alveolar pressure, जो एल्वियोलर की प्रेशर होता है उसके रिलेशन में अगर देखा जाए compliance, ठीक है, कि उस प्रेशर को चेंज, जो एल्वियोली का प्रेशर था उस प्रेशर को अपन चेंज करने पे lungs में कितना चेंज आ रहा है, ठीक है, lungs के वॉल्यूम में, एक तो इसके रिलेशन में। Second, relation to intra प्लूरल प्रेशर, मतलब कि अगर प्लूरा के अंदर जो प्रेशर था उस प्रेशर को अपन चेंज करते हैं तो उस प्रेशर को चेंज करने की वजह से अपना lungs के वॉल्यूम में, थोरेक्स के वॉल्यूम में कितना चेंज आ रहा है, ठीक है, तो ये अपन देखेंगे आगे, ठीक है। तो पहले बात करते हैं अपन in relation to the intra alveolar pressure, ठीक है। एल्वियोली के अंदर जो प्रेशर होता है उसकी वजह से lungs के वॉल्यूम में, ठीक है, कितना चेंज आ रहा है, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, compliance equal to change या फिर वॉल्यूम इंक्रीज इन lungs, ठीक है, इंक्रीज इन इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर। आपने प्रेशर इंक्रीज किया इंट्रा पल्मोनरी या फिर इंट्रा एल्वियोलर प्रेशर, उसको आपने इंक्रीज किया, उसको इंक्रीज करने पर आपका वॉल्यूम कितना इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, lungs का। तो ये तो अपना कौन सा हो गया, अपना हो गया इंट्रा एल्वियोलर प्रेशर के रिलेशन में, ठीक है। इसकी नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है compliance की, ठीक है, थोरेक्स प्लस lungs. अगर lungs और थोरेक्स को दोनों को एक साथ करके देखा जाए कि कितना चेंज आ रहा है, ठीक है, वो अपना कितना होता है one thirty M L per centimetre, ठीक है, एच टू प्रेशर। अब आप एक चीज़ समझिए यार, क्या होता है नॉर्मली जो अपन स्टैंडर्ड लेते हैं ना, उसमें क्या करते हैं अपन, ऐसे एक ट्यूब है, ठीक है, उस ट्यूब में अपन क्या भर देते हैं मरकरी, ठीक है। तो उस मरकरी को क्या करते हैं अपन, एक प्रेशर अप्लाई करेंगे यहाँ से, ठीक है, ये प्रेशर ट्यूब हो गई। तो इतना प्रेशर अप्लाई करते हैं कि वो मरकरी वन सेंटीमीटर तक पहुँच जाए, ठीक है। तब उस प्रेशर को, मरकरी वाला जो प्रेशर रहता है उसको अपन बोलते हैं ए टी एम, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। तो वो अपना क्या मरकरी कॉलम को लेते हैं, बट यहाँ पे अपन ने मरकरी की जगह फिल क्या किया है, वाटर, ठीक है। तो मतलब इस वाटर को वन सेंटीमीटर तक ले जाने के लिए कितना प्रेशर लगेगा, ठीक है। तो उस प्रेशर को अपन यहाँ पे किस में ले रहे हैं, वन सेंटीमीटर, ठीक है, एच टू प्रेशर। तो यहाँ पे क्या वाटर कॉलम की बात कर रहे हैं, तो ये तो अपनी जनरल बात हो गई, ठीक है। अब आगे चलते हैं अपन, वन थर्टी हो गया था अपना lungs प्लस थोरेक्स का, और अगर lungs का सिंपली देखा जाए तो कितना हो गया, दो सौ बीस M L per centimetre H two pressure. अब आप यहाँ पे एक चीज़ गौर कर रहे हो बेटा कि थोरेक्स और lungs, जब lungs और थोरेक्स साथ में थे तो वन थर्टी था, बट lungs अलग से था तो उसका कितना हो गया टू ट्वेंटी, मतलब compliance इंक्रीज हो रहा है पर यूनिट चेंज प्रेशर करने पे वॉल्यूम बढ़ रहा है। तो इसका मतलब ये होता है कि यार जो थोरेक्स होता है उसमें Elasticity कम होती है, काफ़ी कम होती है, लेकिन जो lungs होता है ये काफ़ी इलास्टिक होता है, इसलिए इसमें ज़्यादा चेंज आ जाता है कम प्रेशर को चेंज करने की वजह से, ठीक है। इतना अपने को समझ में आ गया। आगे चलते हैं, compliance in relation to the intrapleural pressure, ठीक है। जो प्लूरा थी ना उसमें प्रेशर भरा हुआ था, ठीक है, तो उसकी वजह से अपना क्या चेंज आएगा, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो compliance equal to increase volume of lungs, ठीक है, विथ डिक्रीज इंट्राप्लूरल प्रेशर। यहाँ पे क्या डिक्रीज करने पर, ठीक है, डिक्रीज वहाँ पर ऊपर अपन इंक्रीज कर रहे थे, यहाँ पे डिक्रीज करने पर अपना कितना वॉल्यूम में चेंज आएगा। क्या होता है बेटा, यहाँ पे डिक्रीज इसलिए लिख रखा है, क्यों, क्योंकि अपने को पता है जो इंट्रा पल इंट्रा प्लूरल प्रेशर होता है वो अपना ऑलवेज will be negative, ठीक है। अगर अपन नेगेटिव को यहाँ डिक्रीज करेंगे तो ये किस साइड मूव करेगा, अपना पॉजिटिव की ओर, ठीक है। ऐसे मान के चलो कि अपना माइनस सिक्स था, ठीक है, अगर मैं इसको क्या कर रहा हूँ, डिक्रीज कर रहा हूँ तो कहाँ पहुँचेगा, माइनस टू या माइनस वन, तो मतलब एटलीस्ट ही कहाँ जा रहा है, पॉजिटिव साइड जा रहा है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे अपन यहाँ डिक्रीज लेते हैं। तो ये भी अपने को समझ में आ गया। इसकी नॉर्मल वैल्यूज़ देखते हैं। लंग्स प्लस थोरैक्स के साथ इसकी कितनी वैल्यू होती है, हंड्रेड एम एल, ठीक है, पर सेंटीमीटर एच टू प्रेशर। और जो लंग्स की अकेली रहती है, ठीक है, लंग्स प्लस थोरैक्स कम थी और लंग्स के साथ क्या हो ज़्यादा हो जाएगी, तो वो कितनी हो जाती है, two hundred M L पर सेंटीमीटर एच टू प्रेशर, ठीक है। अब ऊपर और नीचे कोरिलेट कर लीजिए यार कि ऊपर लंग्स प्लस थोरैक्स में कितनी वन थर्टी थी, तो यहाँ पे अपना रिलेशन टू इंटरप्लूरल प्रेशर में कितनी हो गई, हंड्रेड हो गई, मतलब थर्टी से डिक्रीज़ किया। और यहाँ पे आप लंग्स देखिए, लंग्स में कितने से ट्वेंटी से डिक्रीज़ हुआ, ठीक है। ऊपर कितना था, टू ट्वेंटी था, यहाँ पे कितना हो गया, टू हंड्रेड, ठीक है। इतना आप लोग समझ आ गया। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं अपन क्या स्पेसिफिक compliance क्या होता है, ठीक है। Specific compliance of lungs equal to क्या होता है, compliance of lungs, ठीक है, जो होता है, and functional residues capacity, residual capacity. Functional residual capacity क्या होती है, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, ये मेरी नॉर्मल लाइन है, ठीक है। अपन ने क्या किया, यहाँ पे नॉर्मली अपना टाइडल वॉल्यूम था, ठीक है, इंस्पायर किया, ठीक है, ये तो अपना टाइडल वॉल्यूम हो गया। इसके बाद मैंने एक्सपायर किया, ठीक है, इसके बाद आपने फोर्सफुली इंस्पिरेशन किया, ठीक है। तो क्या होता है कि यहाँ पे जो आपने यहाँ पे फोर्सफुली एक्सपायर तो कर दिया, बट इसके बाद भी अपने लंग्स में कुछ यहाँ पे वॉल्यूम बचा रह जाता है, उसी वॉल्यूम को अपन बोलते हैं फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी। मतलब आप फोर्सफुली एक्सपायर कर रहे हो एयर को लंग्स से, उसके बाद भी कुछ एयर आपके लंग्स में बची रहती है, उसी लंग्स की जो एयर बचती है उसी कैपेसिटी को बोलते हैं फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी, ठीक है। इतना अपना क्लियर हो गया। आगे चलते हैं अब types of compliance के ऊपर, कि types of compliance देख लेते हैं, ठीक है। तो पहला होता है, पहला होगा अपना स्टैटिक, ठीक है, static compliance. Static compliance में क्या होता है यार कि अपन जब मेज़र करते हैं compliance को तो वो अपन स्टैटिक कंडीशन में मेज़र करेंगे। स्टैटिक मतलब क्या, रुका हुआ स्थिर, ठीक है, मतलब उस टाइम पे अपन कोई भी ब्रीथिंग नहीं करेंगे, नॉर्मल रुके रहेंगे, कोई सांस नहीं लेंगे। उस टाइम पे जो compliance में चेंज, compliance होता है, ठीक है, चेंज आ रहा है वॉल्यूम के लंग्स में, ठीक, उसी को अपन बोलेंगे static compliance. और देखते हैं pressure required to overcome the elastic resistance of respiratory system for a given tidal volume under zero flow condition. मतलब कि वहाँ पे आपकी जीरो फ्लो मतलब कोई ब्रीदिंग नहीं हो रही है, और जो वहाँ पे आपका गिवन टाइडल वॉल्यूम होगा, ठीक है, उस वॉल्यूम को मानते हुए वहाँ पे जो अपने को प्रेशर रिक्वायर्ड होगा, किस लिए, कि जो वहाँ पे Elasticity आ रही है उस Elasticity को कम करने के लिए, ठीक है, उससे ओवरकम होने के लिए। तो ये अपना समझ आ गया। आगे चलते हैं अपन dynamic compliance के ऊपर, ठीक है। dynamic compliance क्या होता है, compliance measuring at dynamic state, मतलब ड्यूरिंग ब्रीथिंग, जब आप सांस ले रहे होगे उस टाइम पे जो अपन मेजर करेंगे उसे dynamic compliance बोलेंगे, ठीक है। इसके बाद देखते हैं आगे अप्लाइड physiology में क्या आता है। कुछ कंडीशन होती हैं जिसमें compliance इंक्रीज करता है, कुछ कंडीशन होती हैं जिनमें compliance डिक्रीज करता है, ठीक है, इतना अपने को पता है। तो इंक्रीज कब करता है, फिजियोलॉजिकल कंडीशन जैसे ओल्ड एज, ओल्ड एज में क्या compliance इंक्रीज कर जाता है। पैथोलॉजिकल कंडीशन एम्फाइसीमा, ठीक है। एम्फाइसीमा में क्या होता है यार, अपना जो लंग सर्फेक्टेंट होता है वो क्या कर जाता है, कम कर जाता है। अगर आपका लंग, लंग जो सर्फेक्टेंट है वो अगर कम कर गया तो क्या होगा, वहाँ पे सरफेस टेंशन इंक्रीज कर जाएगी। तो वो सरफेस टेंशन जो मतलब कि अपनी इंक्रीज करेगी तो उस वजह से क्या होता है कि अपने पास लंग्स के पास होती है क्या Elasticity कैपेसिटी, ठीक है, इलास्टिक फोर्स। तो वहाँ वो इलास्टिक फोर्स वहाँ पे अप्लाई होगी और उसलिए क्या वहाँ पे लंग्स में चेंज जल्दी आ जाएगा, ठीक है, उस फोर्स के थ्रू। अब क्या होता है, डिक्रीज compliance कब होगा, एक तो होता है फिब्रोटिक प्लूरेसी, ठीक है, सेकेंड फिब्रोसिस, ठीक है। आगे देखते हैं प्लूरल इफ्यूजन या न्यूमोथोरेक्स। क्या होता है फिब्रोसिस में, फिब्रोसिस में क्या जो लंग्स रहते हैं वो थोड़ी टफ हो जाते हैं। टफ होने की वजह से क्या होता है कि उनमें अपन चेंज लाना चाहते हैं ना, पहले मान चलो थोड़े से प्रेशर पे ज़्यादा चेंज आ रहा था, बट लेकिन लंग्स जब टफ हो जाते हैं तो Elasticity कम हो जाएगी फाइब्रोसिस के थ्रू, तो वहाँ पे अपना compliance भी डिक्रीज कर जाता है, ठीक है। या फिर उसमें न्यूमोथोरेक्स एयर भर जाए थोरेक्स के अंदर तो भी कम हो जाएगा, या फिर प्लूरल इफ्यूजन वगैरह हो जाए तब भी यहाँ पे अपना compliance होगा वो कम हो जाएगा। तो यही था यार इसमें सारा का सारा टॉपिक में। और आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा पहला क्वेश्चन क्या है, आपको ऐसे लिखना है compliance के ऊपर, ठीक है, compliance of lungs, ठीक है। सेकंड, आपको दो टाइप के compliance लिखने हैं, कौन कौन से होते हैं, किन किन के रिलेशन में होते हैं, तो दो रिलेशन में लिखना है, कौन कौन से प्रेशर के रिलेशन में होते हैं। फिर उनकी नॉर्मल वैल्यूज़ क्या होती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद टाइप ऑफ compliance क्या होते हैं, ठीक है, टू टाइप्स के होते हैं। फिर उसके बाद अप्लाइड physiology कब इंक्रीज़ करता है और कब डिक्रीज़ करता है compliance. तो ये सारे के सारे आपको आंसर देने हैं, ठीक है, क्या होते हैं क्या नहीं होते हैं। और इसके बाद बड़ी अच्छे से पढ़ाई करो यार, मेहनत करो। Thank you for watching and keep learning.